दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया में सबसे बेहत्रीण suspension वाली गाड़ियां कौन-कौन सी हैं suspension का मतलब होता है कि गाड़ी के शोकर किसी भी गाड़ी में फिरंट में अलग suspension मिलते हैं और रेडियर में अलग यानि की पीछे की तरफ अलग सस्पेंशन का काम होता है कि गाड़ी की हैंडिलिंग अच्छी करना और उसका बैलेंस बनाए रखना और गद्गियों का पता न चलने देना तो आज मैं आपको यही बताऊंगा कि सबसे अच्छे सस्पेंशन वाली गाड़ियां कौन-कौन सी हैं चलिए शुरू करते हैं टॉप लिस्ट प्रोवाइडर हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब करें नए नए वीडियो देखने के लिए यह सैल्टोस सैल्टोस एक वाइप सीटर एस्यूवी कार है काड़ी के सस्पेंशन के चनल के बारे में बात करें तो इसके फ़रंट में आपको कपल टोसन बीम एक्सल विद क्वैल स्पिरिंग मिलता है यह सस्पेंशन इसका बैलंस अच्छा कर देता है यह कार पैटरल और डिजल दोने इंजन के उप्शन में मिलती है लेकिन body तो बिल्गु सेम मिलती है इसमें आपको 1.4 और 1.5 लिटर का petrol engine मिलता है और 1.5 लिटर का diesel engine मिलता है ये car automatic और manual दोनों transmission के option में मिलती है और car के base variant के एक्शोरों कीमत है 9,79,000 रुपे से फिर आती है मारूती Swift Swift का भी balance काफी अच्छा है और ये car 5-seater hatchback car है गाड़ी के suspension के बारे में बात करें तो इसके front में आपको Mac, Fadison, Stunt और Rear में Tosun beam suspension मिलता है जो कि इसकी body का balance करता है और गाड़ी की handling भी अच्छी करता है ये car diesel और petrol दोने engine के option में मिलती है जिसमें की 1.2 लिटर का petrol engine मिलता है और 1.3 लिटर का diesel engine मिलता है और car में दोनों transmission का option मिलता है automatic और manual का car के base variant के एक शोरूम कीवद है पांच लाग 14,000 रूपी की फिर आईए Hyundai company की Venue Venue एक 5-seater SUV कार है काड़ी के suspension के बारे में बात करें तो इसके front में आपको Mac, Fadison, Stunt और Rear में Couple Tosun, Beam XC मिलता है जो कि इसकी body का balance अच्छा करता है और गाड़ी की handling भी बहतर कर देता है ये car diesel और petrol दोने engine के option में आती है body तो बिल्कु सेम आती है engine के option चाहे कितनी आ जाए लेकिन body तो एक ही होती है और इसकी handling, suspension सब सेम होता है जिसमें की 1.0 और 1.2 लिटर का petrol engine मिलता है और 1.4 लिटर का diesel engine मिलता है ये car automatic और manual दोनों transmission के option में मिलती है और car के base variant के एक शोरों कीमत है 6.6 लाग रूपे से मारुति बलीनो बलीनो जो की 5-seater hatchback car है और गाड़ी का suspension है इसके front में Mac, Fadison, Stunt और Rear में टोशन बीम मिलता है जो की इसकी handling को बहतर करता है और ये car diesel और petrol दोने engine के option में मिलती है जिसमें की 1.2 लिटर का petrol engine और 1.3 लिटर का diesel engine मिलता है और car की एक शोरों कीमत है जो की शुरू होती है 5,58,000 रूपे से मारुति विटारा ब्रेजा ब्रेजा एक 5-seater SUV कार है गाड़ी के suspension के बारे में बात करें तो इसके front में Mac, Fadison, Stunt with coil spring और पिछले में टोशन बीम मिलता है और गाड़ी का balance बहुत अच्छा बनाए रखता है ये car सरिफ आपको diesel engine के option में मिलती है जिसमें की 1.3 लिटर का diesel engine मिलता है और car की base variant के एक शोरों कीमत है 7,62,000 रूपे की मौर्थी डिजायर डिजायर जो की 5-seater sedan कार है और गाड़ी का suspension है इसके front में Mac, Fadison, Stunt और रेयर यानि पिछले के टोशन बीम मिलता है जो की इसकी handling को बहतर करता है और car में diesel और petrol दोन इंजन का option मिलता है पेस वेरियंट के एक शोरों कीमत है 5,62,000 रूपे से हुडाई क्रेटा क्रेटा एक 5-seater SUV कार है और गाड़ी के suspension के बारे में बात करें तो इसके front में Mac, Fadison, Stunt with Coil Spring और पिछले couple Totion Beam Axle CTBA with Coil Spring मिलता है जो की गाड़ी का balance और handling दोनों अच्छी करता है ये कार डिजल और पैटरोल दोने इंजन के option में मिलती है जिसमें की 1.6 लेटर का पैटरोल इंजन और 1.4 और 1.6 लेटर का डिजल इंजन मिलता है गाड़ी में दोनों transmission का option मिलता है automatic और manual का कार के base variant की कीमत है 9,99,000 रूपे से मारूती Altiga Altiga जो की 7-setter M.U.V कार है ये कार 7-setter है तो इसका suspension और अच्छा होना चाहिए गाड़ी के suspension में इसके front में Mac, Pedison, Stunt और पिछले Totion, Beam और Quail, Spring मिलता है जो की इसकी handling और बहतर करता है ये कार डिजल और पैट्रोल दोने इंजन के option में मिलती है इसमें की 1.5 लिटर का पैट्रोल इंजन और 1.5 लिटर का ही डिजल इंजन मिलता है कारी में दोनों transmission का option मिलता है automatic और manual का कार के base variant की एक शोरूंकी माश शुरू होती है 7,54,000 रूपे से महिंदरा एक्स यूवी थ्री डावलो एक्स यूवी थ्री डावलो एक फाइब सीटर एस्यूवी कार है कारी का suspension है इसके front में मैक फेरिसन स्टन्ड विद एंटी रोल बार और पिछले हैं twist beam suspension विद कोयल स्प्रिंग मिलता है जो कि इसकी handling और body को अच्छे किसे जो कि इसकी handling और body को अच्छे से balance करता है खड़ों में भी ये कार डिजल और पैट्रोल दोने इंजन के option में मिलती है और इसके suspension काफी बहतर है जो कि 1.2 लिटर का पैट्रोल इंजन और 1.5 लिटर का diesel इंजन मिलता है कार में automatic और manual दोनों transmission को option मिलता है कार के भीस variant के एक शोरोम कीमते 8,30,000 रुपे की अब आईए हमारी लिस्ट में वो कार जिसके suspension काफी अच्छे है वो है Toyota Innova Crysta Innova Crysta एक 7-state Ram UV कार है कार के suspension के बारे में बात करें तो इसके front में आपको double with bone with, tosion bar और rear में four link suspension मिलता है जो कि इसके handling और body को अच्छे से balance साथी साथ बहुती अच्छा comfort देता है इस कार में काफी अच्छा suspension मिला है जो कि खड़ों का पता नहीं होने देता ये कार सबसे अच्छे suspension वाली कार है इसमें diesel और petrol दोने engine का option मिलता है जिसमें की 2.7 liter का petrol engine और 2.4 liter का diesel engine मिलता है कार में automatic और manual दोनों transmission का option मिलता है कार के base variant के एक शोरों की मशुड़ों होती है 14,3,000 रुपे से तो ये हैं 10 वो गाड़ियां जिनके suspension काफी अच्छे है जिसमें की किया सेल्टोस आई है और जो सबसे अच्छा जो suspension है वो Toyota इन नोवा क्रिस्टा का है और दूसरे नमबर पर महिंदरा XUV3OO का